हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका मेरी इस चेस चैनल में। दोस्तों, आज का जो वीडियो है उसमें मैं आपको एक बेहतरीन गेम दिखाऊंगा English Opening में, और वो गेम खेली गई थी Mikhail Botvinnik और Lajos Portisch के बीच में। और जब भी हम English Opening की बात करें दोस्तों, आपको कभी भी Mikhail Botvinnik को भूलना नहीं चाहिए। अगर आप सही मायनों में English Opening लर्न करना चाहते हैं, ठीक है ना, तो आपको Mikhail Botvinnik की गेम स्टडी करनी चाहिए। और इन बिटवीन अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है दोस्तों, तो प्लीज़ प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपनी कमेंट देना तो बिल्कुल ही ना भूलें। एक और बात, आज मैंने और एक इंग्लिश अपनी इंग्लिश चेस चैनल पर वीडियो अपलोड किया है and that is a nice trap in Ruy Lopez, तो देखना भूलिएगा मत। लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दी गई हुई है, ठीक है ना। और पर्टिकुलर ये जो गेम खेली गई थी वो खेली गई थी 1968 में, और इवेंट था Monte Carlo, और ये काफ़ी रेप्यूटेड चेस चैम्पियनशिप मानी जाती थी उस टाइम पे। तो आइए शुरू करते हैं गेम। Mikhail Botvinnik ने गेम की शुरुआत की pawn to c four and now pawn to e five. And by the way, इस गेम की फरमाइश थी स्टीफन कैरी जी की। सॉरी स्टीफन जी, मैं शायद आपका नाम नहीं जानता और सिर्फ यूज़र नेम से अंदाज़ा लगा रहा हूँ कि आपका नाम स्टीफन होगा, ठीक है। So c four e five, knight c three, knight f six, pawn to g three. और ये जो सी फोर और ई फाइव का स्ट्रक्चर है दोस्तों, वो रिवर्स सिसिलियन स्ट्रक्चर है। और गेम ओपन सिसिलियन में यानी रिवर्स ओपन सिसिलियन में तभी जाती है जब ब्लैक है वो डी फाइव खेलता है, ठीक है। लेकिन अभी नहीं खेला तो might be a close Sicilian, और अगर डी फाइव खेलता है तो फिर ओपन सिसिलियन में जाएगी, बट रिवर्स ओपन सिसिलियन। और इसी पोजीशन में ब्लैक ने खेल दिया d five. So c capture d five, knight capture d five, और जो स्ट्रक्चर है उसके हिसाब से पता लगा है तो गेम है reverse Sicilian dragon, bishop to g two. और दोस्तों जब ड्रैगन की बात आती है, ठीक है ना, और ब्लैक से आप ड्रैगन खेलते हो तो मैं उसको इतना अच्छा नहीं मानता, क्योंकि उसके सामने युगोस्लोव अटैक है वो काफ़ी डेंजरस है। बट यहाँ पे सेम युगोस्लोव अटैक इतना वर्क नहीं करेगा, क्योंकि वाइट जो है वो एक टेम्पो अहेड है, ठीक है। और यहाँ पे वाइट ने बिशप जी टू खेल के नाइट ऑन डी फाइव पे दूसरी बार अटैक किया। ब्लैक ने खेला bishop e six preventing it, knight to f three attacking e five and knight to c six defending the e five. और यहाँ पे Botvinnik जी ने कैसल किया और ब्लैक ने खेल दिया नाइट टू बी सिक्स। और नॉर्मली जब सिसिलियन के सॉरी ये सी फोर यानी कि English Opening के सामने आप डी फाइव पे बहुत ज़्यादा देर तक अपना पीस रख नहीं सकते, मतलब उसमें कुछ ना कुछ टेक्टिकल प्रॉब्लम आता है। Because क्या होता है, नॉर्मली एक अटैक होता है और कभी भी अगर ये knight on f three move हो जाए तो ऑल ऑफ अ सडन दूसरा अटैक भी आ सकता है, ठीक है ना। सो अगर आप इंग्लिश खेल रहे हो, इंग्लिश के सामने खेल रहे हो, तो आपको ये चीज़ ध्यान ही रखनी है कि डी फाइव पे अपना कोई भी पीस ज़्यादा टाइम तक नहीं रखना, क्योंकि उस पर ज़्यादा टेक्टिक्स आती है। Just to avoid tactics. Pawn to d three, और इसी पोजीशन में देखते क्या होता है अगर ब्लैक जो है वो नाइट बी सिक्स ना खेले और सिर्फ बिशप टू ई सेवन खेलते, ठीक है ना, तब आ सकता है pawn to D four. Again दोस्तों यही टिपिकल टेक्टिक्स है, जैसे ही पॉन यहाँ से रिमूव होगा आप देख रहे हो कि डी फाइव पे आहिस्ता आहिस्ता प्रेशर बढ़ रहा है, ठीक है ना। और अगर ब्लैक यहाँ पे ध्यान न दे और कैसल कर ले फिर तो ये ई फाइव पे पॉन हैंगिंग है। और अगर ई कैप्चर डी फोर आए तो फिर knight to B five, of course D four पे हम कैप्चर करेंगे लेकिन थोड़ी देर बाद castle then knight capture D five, और यहाँ पे पॉन स्ट्रक्चर बिगड़ रहा है, so knight capture D five, knight capture D five. और ऑल ऑफ अ सडन आप देख रहे हो ब्लैक का जो बिशप है वो हैंगिंग है, पॉन स्ट्रक्चर बिगड़ने के काफ़ी चांस है after knight capture on E six. और आपको बिशप काफ़ी बैक ले जाना पड़ेगा, मतलब सी एट पे। यहाँ पे दिक्कत ये भी है दोस्तों, जैसे ही नाइट यहाँ से मूव होगा फिर बी सेवन पे भी प्रेशर आ जाएगा। So white will get a good position. So इसीलिए यहाँ पे कैसल के बाद ब्लैक ने खेल दिया था नाइट बी सिक्स पहले, ताकि ऐसी कोई टैक्टिक्स ना आए। और आप देख रहे हो कि डी फोर है उसको प्रिवेंट किया है, ठीक है। और सिसिलियन में भी यही होता है दोस्तों, सिसिलियन में अगर ब्लैक डी फाइव खेल दे तो फिर उसकी गेम काफ़ी अच्छी हो जाती है, ओपन हो जाती है। और उसी तरह यहाँ पे रिवर्स सिसिलियन में वाइट अगर डी फोर खेल सकता है फिर उसकी गेम काफ़ी अच्छी हो जाएगी। Pawn to D three, bishop to E seven और अब pawn to A three. Point is A three B four plan और then just attack on the C file. Pawn to A five, B four को प्रिवेंट किया, वाइट ने एक और पीस निकाला, knight to sorry bishop to E three. और दोस्तों यहाँ पे बिशप ई थ्री अच्छी मूव है। क्यों अच्छी मूव है? क्योंकि नाइट एफ सिक्स पे है नहीं। अगर नाइट एफ सिक्स पे होता है तो आपको बिशप ई थ्री पे नहीं निकालना चाहिए नॉर्मली, क्योंकि नाइट जाती है जी फोर पे और बिशप को परेशान करती है, ठीक है ना। यहाँ पे ब्लैक ने खेल दिया कैसल और अब नाइट टू ए फोर। आप देख रहे हो कि Mikhail Botvinnik है, उनका टोटली फोकस किधर है? क्वीन साइड। और यही होता है दोस्तों, सिसिलियन में भी वही करना चाहिए। आप अगर ब्लैक से सिसिलियन खेल रहे हो तो आपको वहीं फोकस करना चाहिए, ठीक है ना, क्वीन साइड पे अटैक लॉन्च करने का। और अगर आप वाइट से रिवर्स सिसिलियन खेल रहे हो तो भी सेम साइड क्वीन साइड, क्योंकि आपके यहाँ पे ए थ्री और बी फोर दो पॉन है और सामने ब्लैक के क्वीन साइड तीन पॉन है। तो आप क्या कर सकते हो, पॉन आगे बढ़ा के एक पॉन को कमज़ोर करके बाद में उसको टारगेट कर सकते हो। And normally it's pawn on C file. Knight A four, knight capture A four, queen capture A four और अब बिशप टू डी फाइव। और यहाँ वाइट ने शुरुआत कर दी अटैक की, सी सेवन पॉन पे प्रेशर बढ़ाने के लिए उन्होंने गेम वो अटैक की शुरुआत की। फिर रुक एफ टू सी वन और इंटेंडिंग के और उनको रुक सी फाइल पे डबल करने हैं। Rook to E eight, rook C two, And now bishop to F eight. Of course इससे इस रुक को थोड़ी बहुत लाइफ मिलेगी। और अब रुक ए टू सी वन। और आप देख रहे हो दोस्तों वाइट ने ऑलरेडी रुक डबल कर दी है और यहाँ पे ब्लैक ने गलती कर दी, उन्होंने खेला नाइट टू बी एट। दोस्तों उनका पॉइंट ये है कि अगर आप रुक कैप्चर सी सेवन खेलते हो, ठीक है ना, फिर वो आपके रुक को ट्रैप कर देना चाहते हैं। आपको क्या लगता है ये सही प्लान है? और अगर ये सही प्लान नहीं है तो इसमें वाइट और क्या-क्या कर सकता है। सो, यही गेम में हुआ। नाइट बी एट के बाद Botvinnik जी ने तो पॉन मार दिया सी सेवन पे और ब्लैक ने खेल दिया बिशप सी सिक्स। और दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ और दिखा दूँ आपको, बिशप सी सिक्स ही खेलना पड़ेगा अगर रुक को ट्रैप करना है। आप नाइट सी सिक्स नहीं खेल सकते, अदरवाइज फिर आएगा bishop to B six, threatening rook capture C six and rook capture B seven both. So queen to D six, ठीक है ना, और उसके बाद क्वीन बी फाइव। और आप देख रहे हो यहाँ पे रुक को कोई परेशानी नहीं है। सो वाइट है वेल एंड ट्रूली पॉन जो है वो प्लस हो गए हैं और इवन नेक्स्ट मूव में शायद ये भी कर सकता है rook capture on B seven. So इसीलिए रुक कैप्चर सी सेवन के बाद बिशप सी सिक्स ही ज़रूरी है। और यहाँ पे वीडियो पॉज करो और देखो कि आप क्या Botvinnik की तरह विनिंग मूव फाइंड कर सकते हो, ठीक है ना। It's a white to move and find the winning move, क्योंकि ए फोर पे आपकी क्वीन भी हैंगिंग है और आपका रुक भी अभी ट्रैप जैसा ही है, तो क्या करोगे यहाँ पे। Here comes the beautiful exchange sacrifice with rook capture on c6, knight capture on c6 और b capture on c6. Game में खेला गया b capture on c6 and still black ये चाहता है कि वाइट का दूसरा रुक जो है वो भी चला जाए, वो भी ट्रैप है अभी। अगर नाइट कैप्चर सी सिक्स दोस्तों खेलते हैं, ठीक है ना, तो फिर रुक कैप्चर बी सेवन और वाइट को दूसरा पॉन भी मिल जाता है और एक्सचेंज के सामने two pawn and bishop is good. So इसीलिए ब्लैक ने यहाँ पे बी कैप्चर सी सिक्स खेला, बट यहाँ पे ब्लैक ने मिस की, मिस क्या किया, ठीक है ना। अगर आपने यहीं तक देखा है तो it's okay, लेकिन आगे की मूव अगर आपने सही में पहले ही देख ली है, ठीक है ना, जब आपने रुक कैप्चर सी सिक्स खेला था, then you are truly genius. Here comes the most fascinating move, beautiful and amazing move, that is rook capture on F seven. और Portisch ने खेला पॉन टू एच सिक्स। उन्होंने रियलाइज़ किया कि यहाँ पे इस रुक को मारा नहीं जा सकता। आइए देखते हैं क्या होता है अगर king capture F seven. If king capture F seven दोस्तों, then queen c four check, और अगर किंग जी सिक्स, ऑफकोर्स आप किंग एफ सिक्स या किंग ई सेवन पे नहीं जा सकते, otherwise just bishop to G five check wins the queen. So वो तो हो नहीं सकता। सो किंग टू जी सिक्स, फिर क्वीन ई फोर चेक, और अभी आपको वापस एफ सेवन पे जाना पड़ेगा, and then knight G five check. और यहाँ पे गेम ऑलमोस्ट ओवर है, क्योंकि जी एट पे बैक जाओ तो queen capture H seven is just mate.
ठीक है ना। और यहाँ पे नाइट जी फाइव के बाद अगर आप किंग ई सेवन या एफ सिक्स पे जाओ तो क्या होता है वो देखते हैं। जैसे कि किंग एफ सिक्स पे जाता है दोस्तों, then queen F three check. अब किंग जी सिक्स पे जाना पड़ेगा। अगर यहाँ पे वापस जाते हो then simply queen F seven और king to D six, and then knight to E four is just checkmate, है कि नहीं। सो, इसीलिए नाइट जी फाइव के बाद किंग को जाना पड़ेगा किंग एफ सिक्स, ठीक है। और अब क्वीन एफ थ्री, वो हमने सॉरी देख लिया, king F six queen F three देखा। अब किंग बैक नहीं जा सकता, वो देख लिया था। तो अब देखते हैं किंग जी सिक्स जाता है तो क्या होता है। अगर किंग जी सिक्स जाता है दोस्तों, फिर queen F seven check again, and आपको अब डिस्कवर अटैक में ही जाना पड़ेगा। और यहाँ से आपको पता है आप इजीली जीत सकते हो, नाइट ई सिक्स सिर्फ क्वीन विन हो गई, ठीक है ना। आप यहाँ तक ही काउंट कर लो वो काफ़ी है। लेकिन यहाँ पे जी फाइव बाई फोर्स खेलना पड़ेगा और उसके बाद नाइट कैप्चर जी फाइव भी आप खेल सकते हो। अगर queen capture G five then queen F six followed by mate. So काफ़ी अटैक है, है कि नहीं। सो आइए दूसरा भी देख लेते हैं। अगर किंग कैप्चर एफ सेवन के बाद क्वीन सी फोर, और हमने देखा किंग टू जी सिक्स, ठीक है ना। और दूसरा मैंने आपको बोला था अगर ई सेवन और एफ सिक्स पे जाता है तो bishop G five, queen E four, king F seven, knight G five. और यहाँ पे हमने ये वाली मूव देख ली, किंग एफ सिक्स देख ली, ठीक है ना। अब देखते हैं किंग ई सेवन। तो यहाँ पे वीडियो पॉज करो दोस्तों, आप देखो किस तरह से विन हो जाएगा। यहाँ पे आप खेल सकते हो फिर bishop to C five check, या फिर queen to E five check, और अगर king to D seven then bishop to H three is just winning, है कि नहीं? Any doubt? तो आइए शुरू करते हैं, वापस गेम में जाते हैं। Knight capture sorry rook capture F seven के बाद गेम में खेला गया पॉन टू एच सिक्स, क्योंकि हमने देखा किंग कैप्चर एफ सेवन अगर आता है तो सारे वेरिएशन में वाइट जो है वो विन था। सो पॉन एच सिक्स के बाद रुक टू बी सेवन, आपको रुक सेव करना ज़रूरी था क्योंकि अब नाइट जी फाइव या फिर बिशप जी फाइव पोजीशन में नहीं है। So king capture F seven was possible now.
Rook to b seven, queen c eight attacking the rook, queen c four check, king h eight. और यहाँ पे Mikhail Botvinnik ने एक और बेहतरीन मूव खोली, रुक का sacrifice, he played knight to h four. और दोस्तों ये टिपिकली हो जाएगा विंड मिल सेटअप, क्योंकि हम क्या करने वाले हैं, knight g six check followed by bishop e four. So bishop और नाइट से वो typical wind mill attack set होगा कि नाइट मूव होगी तो बिशप का चेक, अगेन नाइट मूव होगी तो चेक, अदरवाइज वापस बिशप नाइट मूव होकर चेक देगा। अभी हम देखते हो गेम में खेला गया क्वीन कैप्चर बी सेवन। हालांकि क्वीन ई सिक्स ब्लैक खेल सकता था, लेकिन उसके बाद भी क्वीन ई फोर और वहीं सारी थ्रेट्स पोजीशन में है, जैसे कि नाइट जी सिक्स। तो आइए देखते हैं क्वीन कैप्चर बी सेवन के बाद क्या होता है। Knight to g six check, of course king एक ही जगह पे जा सकता है एच सेवन, और अब बिशप टू ई फोर। और यहाँ पे दोस्तों देखो वैसा ही हो रहा है, अब जैसे ही नाइट मूव होगी चेक लगेगा, ठीक है, नाइट कुछ भी कैप्चर कर लेगी, किंग को मूव होना पड़ेगा, वापस नाइट उधर आएगी, वापस चेक, और वापस जब नाइट मूव होगी तो वापस बिशप का check. This is a windmill setup. Bishop to d six game में खेला गया और अब knight capture e five, bishop का check, pawn to g six and now bishop capture on g six, king to g seven. अब क्या करोगे, अब तो कोई चेक नहीं है, अब क्या खेलोगे यहाँ पे? क्या आप बिशप कैप्चर ई एट खेलना चाहते हो, जहाँ पे ब्लैक खेल सकता है simply bishop capture e five, और उसके पास रुक और नाइट अभी दोनों है, ठीक है। और आपका आप, आप क्या कर रहे हो, अपना जो अटैकिंग पीस है, ठीक है ना, उसको एक्सचेंज कर रहे हो। लेकिन यहाँ पे वीडियो को पॉज करो and find the winning move, क्योंकि गेम में Botvinnik ने जी Botvinnik जी ने जो मूव खेली उसके बाद ब्लैक ने रिजाइन कर दिया था। रेडी, मूव है bishop capture on h six और ब्लैक ने रिजाइन कर दिया। क्यों रिजाइन किया, आइए देखते हैं। अगर king capture h six then queen h four check, king g seven और क्वीन टू एच सेवन। और आप देख रहे हो दोस्तों ब्लैक की जो क्वीन है वो बी सेवन पे चली जाएगी, ठीक है ना। किंग एफ एट और अब क्वीन कैप्चर क्वीन, और अभी थ्रेट है क्वीन एफ सेवन चेकमेट की। अगर वो सेव करते हो फिर क्वीन कैप्चर ए एट। सो ये सब पोजीशन में था, इसीलिए बिशप कैप्चर एच सिक्स के बाद जो ब्लैक है उसने रिज़ाइन कर दिया। और ऑफकोर्स आप ये मत सोचो कि यहाँ पे भी जा सकते हैं एच एट पे, otherwise just knight to f seven और वापस क्वीन चली जाएगी। और सिमिलर पोजीशन में अगर किंग एफ सिक्स जाता है, sorry king g seven, bishop capture h six और किंग अगर एफ सिक्स जाता है दोस्तों Then this leads to the same position, queen f four check, king e seven और उसके बाद क्वीन एफ सेवन, और अगेन वाइट जो है वो ब्लैक की क्वीन को विन कर लेगा। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो? मुझे आशा है मेरा वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ प्लीज़ इस चैनल को सपोर्ट कीजिए by sharing it, subscribing it, और वीडियो को लाइक दीजिए, अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। ठीक है, धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।